इस वीडियो में चर्चा करेंगे Bubble Anime Movie के बारे में। तकरीबन इसकी जो लेंथ है वो दो घंटे के आसपास रखी गई है। आ, मैं एक मूवी थी your name anime movie थी, उस तरीके की कोई मूवी मैं देखना चाह रहा था। काफी टाइम हो गया यार, कोई इमोशनल मूवी मुझे देखनी थी एनिमे के अंदर, लेकिन अभी तक मेरी तलाश वो खत्म नहीं हुई। बबल मैंने देखा कि यार इसके अंदर शायद कुछ ऐसा मिल जाए, इमोशनल हो जाऊं, बट नहीं यार, उसके अंदर इतना मजा मुझे नहीं आया। खैर स्टोरी की बात कर लेते हैं। अचानक से धरती के ऊपर bubbles आ जाते हैं। अब वो कहां से आते हैं खैर वो नहीं बताया गया है। और इनका एक सेंटर बनता है Tokyo. अब जहां पर ये सेंटर होता है bubbles का, वहां पर ग्रेविटी जीरो हो जाती है। अब नॉर्मल चीजें वहां पर होने लग जाती हैं। अब कुछ जो बच्चे हैं, जो टीनेजर्स हैं, उस एरिया के अंदर जहां पर सेंटर बना हुआ है, जहां ग्रेविटी जीरो है, वहां पर एक अलग तरीके का गेम कर रहे हैं, एक तरीके की रेस लगा रहे हैं। यहां पर दो मेन कैरेक्टर आपको देखने को मिलेंगे। एक लड़का है जिसका नाम है Hibiki और दूसरी एक लड़की है जिसका नाम होता है Uta. अब Uta कहां से आई है, <laughs> नाम भी बड़ा अजीब है। अब देखो Uta कहां से आई है, ये भी काफी एक इंटरेस्टिंग इशू है, इशू नहीं एक इंटरेस्टिंग पार्ट है। आपको देखने में मतलब आए, मजा आएगा, मतलब ये कहाँ से जनरेट हुई है, बनी है या आई है, जो भी है वगैरह वगैरह। स्पॉइलर मैं नहीं देने वाला हूं। और यहाँ पर एक करेक्टर डेवलपमेंट की मैं अगर बात करूं तो Hibiki का थोड़ा बहुत हमें करेक्टर डेवलपमेंट देखने को मिलता है, बिल्कुल थोड़ा सा। उससे मैं ये कह सकता हूँ यार इतना हम कनेक्ट नहीं हो पाए जितना करेक्टर डेवलपमेंट की जरूरत थी उतना इसके अंदर दिखाया नहीं जाता है। सबसे ज्यादा वीक पॉइंट मुझे इस मूवी का इसकी स्टोरी ही लगी। इवन इसकी जो एंडिंग होती है कोई कंक्लूजन नहीं निकलता। हम जब ये एनिमे मूवी देखकर हटते हैं तो फिर सोचते हैं यार इसका निष्कर्ष क्या था, क्यों बनाई गई, क्या एंटरटेनमेंट इसका पर्पस था। तो एंटरटेनमेंट के बिहाफ से बात करूं तो नहीं यार, हमें नहीं मिल पाता इतना एंटरटेनमेंट इससे, क्योंकि यार इसमें वो स्टोरी जिसमें एक देखने की उम्मीदें थी, जिससे हम कनेक्ट होते, वो चीजें इसके अंदर नहीं है। जैसे मैंने कहा मूवी दो घंटे की है, अब इस दो घंटे को पूरा करने के लिए आपको कितना टाइम चाहिए होगा? ऑब्वियसली कहोगे यार दो घंटे को कंप्लीट करने के लिए दो घंटे ही चाहिए होंगे। नहीं यार, इसको कंप्लीट करने में मुझे दो दिन लग गए। आधी मैंने एक दिन देखी, आधी मैंने अगले दिन देखी। मतलब एक मूवी जो सिर्फ दो घंटे की, उसको कंप्लीट करने में मुझे दो दिन लग रहे हैं। तो इससे यह पता चलता है कि मूवी में इंटरेस्ट कितना आता है। अब ऐसा नहीं है कि क्या यार सारी मूवी खराब है, कुछ भी इस मूवी के अंदर अच्छा नहीं है। हाँ, मूवी के अंदर काफी चीजें अच्छी, काफी क्या कुछ एक, एक ही चीज जो अच्छी है वो है इसके विजुअल्स या कहूँ इसके एनिमेशन। जिस तरीके की एनिमेशन इसमें की गई है, विजुअल्स जो हमें देखने को मिलते हैं चुम्मेश्वर लेवल के बहुत सुंदर हैं। हर एक विजुअल, हर एक सीन ऐसा लगेगा आप उसका स्क्रीनशॉट लें, उसको वॉलपेपर लगा लें अपने लैपटॉप पे, अपने फोन के ऊपर, ऐसी फीलिंग आई। और सच में मुझे तो ऐसी फीलिंग आई थी, बहुत सुंदर है। Uta की जैसे मतलब रिप्रेजेंट किया गया जिस लड़की को, मतलब ये जो Uta है उसकी जो ड्रेसिंग है रंग बिरंगे कलरफुल। देखो हम भारतीयों को जैसे मैंने कहा कि कलरफुल चीजें तो बहुत ज्यादा पसंद है, बस कलर डाल दो हम तो पागल हो जाते हैं। तो वो वाली जो चीज इसके अंदर देखने को मिलती है ना, मुझे बहुत ज्यादा पसंद आती है विजुअल्स के मामले में, एनिमेशन के मामले में। हाँ, लास्ट में थोड़ा बहुत हमें एक इमोशनली टच देखने को मिलता है, लेकिन वो मैं नहीं कह सकता कि वो इतना ज्यादा हम उससे इमोशनल हो जाते हैं। स्टोरी वीक है। कुल जमा बात अगर मैं बात करूं तो इसकी स्टोरी मुझे वीक लगी।
इसमें हम कनेक्ट नहीं हो पाते, करेक्टर डेवलपमेंट नहीं है, विजुअल्स एनिमेशन इसके काफी ज्यादा अच्छे हैं, कोई पर्पस इस मूवी का नहीं निकलता है, कोई कंक्लूजन या निष्कर्ष आप निकालें कि बनाई क्यों गई है वो नहीं बन पाता है। तो मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूंगा फाइव या फिर कहूं four point five out of ten. अगर आप लोगों ने मूवी देखी है तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को कैसी लगी। अगर नहीं देखी है तो वन टाइम आप इसे कंसिडर कर सकते हैं एज अगर आपको ये देखना है कि इसके विजुअल्स कितने हैं, विजुअल्स के आधार पर या एनिमेशन के आधार पर आप इसको देख सकते हैं। स्टोरी ढूंढने जाओगे तो वो नहीं मिलने वाली है। आ, मैं बहुत कम ऐसा होता है कि मुझे एनीमे कम पसंद आए, मतलब एनीमे मुझे पसंद आती आती है, लेकिन इस बार कुछ ऐसा मजा नहीं आया यार इसके अंदर। खैर Netflix आने वाले टाइम में कुछ अच्छी एनिमेशन या एनिमे लेके आने वाला है, उसका काफी ज्यादा वेट है। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।